ह्यूमिडिटी वाला मौसम है और इस मौसम में अधिकतर लोगों को परेशानी होती है। खुजली होना, ज़्यादा पसीना आना, स्किन में रैशेज होने जैसी कई समस्याएँ इस मौसम में देखी जाती हैं। ह्यूमिड मौसम में बहुत ज़्यादा पसीना आने के कारण ये परेशानियाँ होती हैं। मानसून वो सीज़न होता है जिसमें स्किन से जुड़ी कई समस्याएँ आपके सामने आ जाती हैं। अगर ज़्यादा पसीना आता है तो उसके कारण रैशेज, स्किन में लालिमा, स्किन से बदबू आना और खुजली जैसी समस्याएँ भी होती हैं और यही कारण है कि इसका हल निकालना ज़रूरी है। अगर आप उन लोगों में से हैं जिनके शरीर में बहुत ज़्यादा पसीना आता है और ह्यूमिड मौसम सूट नहीं करता है तो आपके लिए ये टिप्स कारगर साबित होंगे। एक, एंटीबैक्टीरियल साबुन का इस्तेमाल है ज़रूरी। ऐसे मौसम में स्किन की समस्याएँ अधिकतर बैक्टीरिया और फंगस की वजह से होती हैं और ज़्यादातर मामलों में ये फंगस फैलकर स्किन डिजीज बन जाती है। ऐसे में आपको एंटीबैक्टीरियल साबुन का इस्तेमाल करना चाहिए और खुशबूदार साबुन से थोड़ा दूर रहना चाहिए क्योंकि उनमें एक्स्ट्रा केमिकल्स होते हैं। स्किन बैक्टीरिया को खत्म करने के लिए आप एंटीबैक्टीरियल साबुन का इस्तेमाल करें। पानी में फिटकरी या फिर डिटॉल डालकर नहाएँ। नहाने के पानी में कुछ बूंदें एसेंशियल ऑयल की भी डाली जा सकती हैं जो स्किन को स्मूथ बनाए और साथ ही साथ खुशबू भी दे। आपको दैनिक हाइजीन बनाकर रखनी होगी। दो, ऐसे कपड़े न पहने जो रैशेस पैदा करें। सिंथेटिक, नायलॉन जैसे कपड़े देखने में बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन ये स्किन इरिटेशन भी पैदा कर सकते हैं। दरअसल, स्किन में सिंथेटिक कपड़ा अगर टच होता है तो इससे स्किन सांस नहीं ले पाती है। हल्के, हवादार और ढीले कपड़े इन दिनों में फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। कॉटन आदि पहनना अच्छा होगा क्योंकि ये आपके शरीर में एयर पास होने देंगे। क्या करें? हवादार और ढीले कपड़े पहनें। पसीना और रैशेस परेशान न करें, इसलिए सिंथेटिक कपड़ों से दूर रहें। किसी और का टॉवल और नैपकिन आदि शेयर न करें। तीन, एंटी फंगल पाउडर करेगा मदद। ऐसे मौसम में एंटी फंगल पाउडर आपकी सबसे ज़्यादा मदद कर सकता है। ये पाउडर इंटीमेट एरिया के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ह्यूमिड मौसम में डियो और परफ्यूम की जगह एंटी परस्पिरेंट का इस्तेमाल करें और साथ ही साथ टैल्क पाउडर यूज़ करें। आप एलोवेरा जेल को भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो स्किन पर सौम्य रहेगा। अंडरआर्म्स में हमेशा एंटी परस्पिरेंट का इस्तेमाल करें। एंटी फंगल पाउडर चुनें जो केमिस्ट शॉप पर आसानी से मिल जाएगा। बहुत ज़्यादा तेल और मसाले वाला खाना ना खाएँ। आपके खाने का असर शरीर के हर हिस्से पर होता है और अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाना खाते रहेंगे तो ये शरीर को और भी ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा। आपको अपनी डाइट में दो पाँच सब्जियों के रखना ज़रूरी है। इसी के साथ डाइट में सीजनल फूड्स भी रखें। आपको ज़्यादा स्पाइसी खाने से बचना है क्योंकि वो ही ज़्यादा पसीना पैदा करता है।
यह वीडियो पसंद आया हो तो अभी हमारी वीडियो लाइक करें, शेयर करें और हमारा Hashmi dot com channel subscribe करें। धन्यवाद।